So once again welcome dear students, आप सभी का एक बार फिर हार्दिक स्वागत है all rounder BSS coaching institute में। बच्चों आज हम एक नया चैप्टर शुरू करने वाले हैं, एक न्यू चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं जिसका नाम है नंबर सिस्टम। नंबर सिस्टम, जहां पर बहुत प्रकार के नंबर सिस्टम होते हैं, उनके बारे में हम स्टडी करेंगे, जानेंगे और इस चैप्टर से रिलेटेड कैसे कैसे इंपोर्टेंट क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो भी हम लोग देखेंगे। तो बच्चों चैप्टर का नाम क्या है? नंबर सिस्टम। नंबर से रिलेटेड है बच्चों ये नंबर सिस्टम। तो हम सबसे पहले ये जानते हैं ना कि नंबर्स क्या होते हैं। तो बच्चों हमारा सबसे पहला question, what is number, what do we mean by the number. Number से हम क्या जानते हैं, क्या समझते हैं? देखिए बच्चों नंबर्स क्या होते हैं? The combination of one और more digits, the combination of one और more digits make a number. For example 254, 67, 98 etcetera. बच्चों यहां पर हमने क्या समझा? देखिए डिजिट्स क्या होता है वो तो हम जान लेंगे, वो तो हम जान लेंगे, लेकिन जब एक से ज्यादा digits, more than one digit जब कंबाइन होते हैं, जब एक दूसरे के साथ जुड़ते हैं तो वो नंबर्स बनाते हैं, तो वो नंबर्स बनाते हैं। फॉर एग्जाम्पल बच्चों मैं एक बॉय हूं, मेरी एक सिस्टर है जो गर्ल हो गई, ओके, मेरे फादर हैं, मेरी मदर है। तो बच्चों मैं, मेरी सिस्टर, मेरे फादर, मेरे मदर सब मिलकर एक फैमिली बनाते हैं, या उसको हम फैमिली बोलते हैं। तो इसी प्रकार से जब एक से ज्यादा डिजिट्स कंबाइन होते हैं, जुड़ते हैं, तो वो एक नंबर बनाते हैं। तो आप एक नंबर को एक फैमिली बोल सकते हैं और उस नंबर में जितने भी डिजिट्स हैं आप उनको फैमिली मेंबर बोल सकते हैं। ओके बच्चों, तो ये होता है नंबर। फॉर एग्जांपल 254, 2, 5 एंड 4 जब सारे के सारे कंबाइन हुए तो एक नंबर बना, उसको हम कहते हैं 254। 67 की बात करते हैं, 6 एंड 7 दोनों कंबाइन हुए तो 67 बन गया। उसी प्रकार से 98, 9 एंड 8 दोनों कंबाइन हो गए तो 98 एक नंबर बन गया। बच्चों यहां पर हम बात करते हैं, नेक्स्ट हमारा कंसेप्ट आता है, क्वेश्चन आता है, what is digit. Digit क्या है? यहां पर मैंने अभी बात किया ना कि जो नंबर होता है वो बहुत सारे डिजिट को मिलकर बनता है। तो भाई डिजिट क्या है ये तो बता दो, इसका मतलब तो बता दो हमें। जैसे कि देखिए बच्चों हम बात करते हैं, a digit is a single symbol, a digit is a single symbol used to make a numeral, used to make a numeral. Numeral कह सकते हैं या फिर नंबर कह सकते हैं, दोनों सेम ही होता है। ओके बच्चों, तो एक डिजिट एक जो है सिंगल सिंबल होता है बच्चों। सिंबल का मतलब क्या हुआ? अब बहुत सारे सिंबल्स होते हैं बच्चों, जैसे कि आपका ये हो गया, डाउन का ये हो गया, इसी प्रकार से लेफ्ट राइट के भी होते हैं। ओके, तो ये सिंबल्स हो गए। सो मैथमेटिक्स में टोटल दस सिंबल होते हैं बच्चों। कितने सिंबल? टेन सिंबल्स होते हैं। कौन कौन से? Zero, one, two, three, four, five, six, seven, eight and nine. ये टेन सिंबल्स होते हैं मैथमेटिक्स में, एंड इन्हीं टेन सिंबल्स को कहा जाता है डिजिट। सो लाइक, लाइक मतलब कि इसी प्रकार जीरो, एक, दो, तीन, sorry zero, one, two, three, four, five, six, seven and eight are the ten digits we use in everyday number numerals. मतलब कि हमेशा हम जो भी नंबर्स बनाते हैं, जो भी न्यूमेरल्स बनाते हैं, हम इन्हीं टेन डिजिट्स का यूज करके नंबर्स को बिल्ड करते हैं या फिर बनाते हैं। ओके बच्चों, तो ये तो हो गया डिजिट्स क्या होते हैं। बच्चों फॉर एग्जांपल मैं यहां पर आपको समझाता हूं। देखिए, the numeral one five three is made up of three digits, one, five and three. देखिए बच्चों, वन, फाइव एंड थ्री, ये क्या है बच्चों? डिजिट्स है। तो क्या है ये? डिजिट्स हैं, या फिर आप इसको सिंपल भाषा में मैंने क्या बताया, फैमिली मेंबर है। अब वन, फाइव एंड थ्री सब मिलकर एक नंबर बनाते हैं, एक न्यूमेरल बनाते हैं वन फिफ्टी थ्री। ये एक फैमिली हो गई, ये एक फैमिली हो गई। सो बच्चों यही होता है न्यूमेरल्स, नंबर्स और डिजिट्स। ओके बच्चों, यहां तक आपका कंसेप्ट मेरे ख्याल से क्लियर हो चुका है। नेक्स्ट हम और आगे बात करते हैं बच्चों, नेक्स्ट हम और आगे बढ़ते हैं। <clears throat> What is number system? Number system क्या है? क्योंकि इस चैप्टर का नाम भी है नंबर सिस्टम, नंबर्स का एक सिस्टम। बच्चों देखिए नाम से पता चल रहा है, the system of numbers और the system where we study about the numbers, that system is known as number system. बच्चों सबसे पहले हम इसकी डेफिनेशन की बात करते हैं, इसकी डेफिनेशन की बात करते हैं। जो डेफिनेशन मैंने हमारे जवाहर नवोदय विद्यालय की बुक है, Sainik school की बुक है, बहुत सारी बुक्स के अंदर इसकी डेफिनेशन को मैंने दिया है बच्चों। जैसे कि बच्चों, a special system in mathematics which help us to know about so many types of the numbers. This system of numbers in mathematical term is known as number system. बच्चों ऐसा सिस्टम, एक ऐसा स्पेशल सिस्टम जिसके अंदर हम नंबर्स के बारे में स्टडी करते हैं, बहुत सारे नंबर्स के बारे में हम स्टडी करते हैं, ऐसे सिस्टम को मैथमेटिक्स की भाषा में, मैथ्स की लैंग्वेज में नंबर सिस्टम कहा जाता है। बच्चों क्या कहा जाता है? नंबर सिस्टम कहा जाता है। लिख दीजिएगा बच्चों, नोट कर दीजिएगा, a special system in mathematics which help us to know about so many types of the numbers. This system of numbers in mathematical term is known as number system. ऐसे सिस्टम को ही नंबर सिस्टम कहा जाता है, जहां पर हम बहुत सारे नंबर्स के बारे में स्टडी करते हैं।
बच्चों नेक्स्ट हम और आगे बढ़ते हैं, जैसे कि the types of number system. Number system के कितने टाइप्स हैं, कितने प्रकार के नंबर सिस्टम है। तो बच्चों देखिए यहां पर हम बात करते हैं, there are three non number systems, there are three non number system, मतलब कि जाने माने तीन नंबर सिस्टम है बच्चों। कितने हैं? थ्री नंबर सिस्टम्स हैं। सबसे पहला, the first number system is international number system which is also known as British number system. International number system सबसे पहला नंबर सिस्टम है और इसी नंबर सिस्टम को ब्रिटिश नंबर सिस्टम के नाम से भी जाना जाता है। बच्चों एग्जाम में बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है, the international number system is also known as, बच्चों ध्यान रखना ब्रिटिश नंबर सिस्टम, या फिर क्वेश्चन ये पूछा जाएगा which number system is also known as British number system. So the international number system is also known as British number system. बच्चों सेकंड है हमारा Indian number system which is also known as Hindu Arabic number system. बच्चों दूसरा हमारा नंबर सिस्टम है इंडियन नंबर सिस्टम, जिसको हिंदू अरेबिक नंबर सिस्टम भी कहा जाता है। So the second number system is Indian number system which is also known as Hindu Arabic number system. The third number system is बच्चों क्या है बच्चों, Roman number system. Roman number system का कोई भी दूसरा नाम नहीं है। सो, ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है, which number system does not have any other name. कौन सा ऐसा नंबर सिस्टम है जिसका कोई सेकंड नेम नहीं है, दूसरा नाम नहीं है, वो है रोमन नंबर सिस्टम। बाकी इंटरनेशनल नंबर सिस्टम को हम ब्रिटिश नंबर सिस्टम कहते हैं, इंडियन नंबर सिस्टम को हम हिंदू अरेबिक नंबर सिस्टम कहते हैं। अब बच्चों इनमें बहुत सारे डिफरेंसेस हैं, international number system, Indian number system और रोमन नंबर सिस्टम, इनमें बहुत सारे डिफरेंसेस हैं, उसके बारे में हम और आगे जानेंगे। बच्चों सबसे पहले कुछ इंपोर्टेंट नोट्स हैं जिनके बारे में हमें जानना जरूरी है। इंपोर्टेंट नोट्स, अब तक जो भी हमने पढ़ा, numbers, digits, number system, number system कितने प्रकार के होते हैं, उनके बारे में इंपोर्टेंट नोट्स जो कि आपको नोट करने हैं, ध्यान में रखने हैं बच्चों, वो नोट्स हैं जहां से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। बात करें बच्चों, देखिए the first note that is international number system is most usable. International number system is most usable and non number system in the world than Indian number system and Roman number system. यहां से बच्चों आपको क्या समझ में आया कि इंटरनेशनल नंबर सिस्टम एक ऐसा सिस्टम है जो इंडियन नंबर सिस्टम और रोमन नंबर सिस्टम दोनों से ज्यादा यूज किया जाता है, दोनों से ज्यादा यूज किया जाता है, सबसे ज्यादा फेमस है और इसके बारे में सभी को जानकारी मैक्सिमम रहती है। सो, ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, the most usable and non number system in the world is international number system या फिर ब्रिटिश नंबर सिस्टम।
बच्चों नेक्स्ट हम बात करते हैं सेकंड इंपॉर्टेंट नोट। दूसरा हमारा इंपॉर्टेंट नोट हमें क्या कहता है बच्चों, देखिए international number system, in international number system we use 0 1 2 3 4 5 6 7 8 and 9 as symbols to represent any number. मतलब कि इंटरनेशनल नंबर सिस्टम में जब हम एक फैमिली बनाते हैं, मतलब कि एक न्यूमेरल बनाते हैं या फिर एक नंबर बनाते हैं, तो हम 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 इन 10 डिजिट्स का यूज करते हैं। Same thing in Indian number system, same चीज देखिए, also in Indian number system we use 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 as symbols to represent any number. मतलब कि इंडियन नंबर सिस्टम और इंटरनेशनल नंबर सिस्टम बस यही एक खासियत है, यही एक समानता है, सिमिलरिटी है, दैट इज कि 0 to 9, 0 to 9 इन सिंबल्स का दोनों में यूज किया जाता है नंबर्स को रिप्रेजेंट करने में। लेकिन बच्चों तीसरा number system, the third number system, that is Roman number system. In Roman number system we use English alphabets I, V, X, L, C and M. बच्चों देखिए I, V, X, L, C and M, साथ ही साथ मैथमेटिकल ऑपरेशन या फिर बार कह दो सिंबल, ये वाला जो सिंबल है ना बच्चों, जैसे कि V बार, X बार या फिर V बार, X बार, इस प्रकार से इनका यूज किया जाता है रोमन नंबर सिस्टम में किसी भी नंबर को रिप्रेजेंट करने के लिए। तो बच्चों ये आपका हो गया कि इंडियन नंबर सिस्टम और इंटरनेशनल नंबर सिस्टम दोनों के अंदर क्या खासियत है बच्चों। दोनों की खासियत ये है कि दोनों में 0 टू 9 इन सिंबल्स को यूज किया जाता है, लेकिन जो रोमन नंबर सिस्टम होता है उसमें I, V, X, L, C and M in English alphabets का यूज किया जाता है नंबर्स को रिप्रेजेंट करने के लिए। साथ ही साथ मैथमेटिकल ऑपरेशन या फिर फंक्शन सिंबल, मतलब कि बार का जो सिंबल होता है उसका यूज किया जाता है। ये कैसे यूज किया जाता है ये मैं आपको समझा दूंगा। देखिए बच्चों, for example Roman number system का एक एग्जांपल है to write 5000 in Roman number system. Roman number system में 5000 को मैं अगर लिखना चाहता हूं तो मैं वी का यूज करता हूं बच्चों, इंग्लिश अल्फाबेट वी जो होता है ना, वी जिसको हम 5 बोलते हैं, इसका यूज करता हूं। इस वी के ऊपर अगर मैं इस प्रकार से एक लाइन खींच दूं, इस लाइन को बार कहा जाता है बच्चों। क्या कहा जाता है? वी बार हो गया बच्चों, है ना। तो ये हो गया 5000। ये जो बार होता है ना, इसका मतलब होता है मल्टीप्लाइड बाई 1000, 1000 से गुणा करना, मल्टीप्लाई कीजिए। या फिर आप इसको वी इस प्रकार से भी लिख सकते हैं, ये भी आपका बच्चा 1000 से गुणा होता है, मल्टीप्लाई होता है। So V bar is equal to, V bar is equal to 5000। Okay बच्चों, ये था, ये था कुछ इंपॉर्टेंट कंसेप्ट इस चैप्टर से रिगार्डिंग। नेक्स्ट हम हमारी नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय भारत, धन्यवाद।